Assalamu alaikum students, I hope you will be fine with great and good health. Class 7 Subject Science Unit number 8 Transmission of Heat presented by Amna Mehmood. Today the topic of under discussion is that thermos flask. Thermos देखा होगा आपने, जिसको हम कहते हैं, जिसमें हम जो है वो चीज़ों को गर्म, कोई भी लिक्विड है उसको हम गर्म या ठंडा करने के लिए हम उसमें डालते हैं, तो हम उसको कहते हैं Thermos Flask. ठीक है, आज जो है हमने इसके बारे में पढ़ना है। The thermos flask is a device which is used to keep the temperature to keep the temperature of a substance fairly constant by reducing the transfer of heat. Heat का जो ट्रांसफ़र है उसको रिड्यूस करके that might takes place. अब जो ट्रांसफ़र है हीट का, हीट को ट्रांसफ़र करना है या हीट ने ट्रांसफ़र होना है, वो कहता है कि तीन मेथड से भी हो सकता है, उसको हमने रिड्यूस करना है, हमने नहीं, Thermos Flask उसको रिड्यूस करता है। ठीक है, कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन। एक दफ़ा दोबारा मैं आपको बताती हूँ कि जो Thermos Flask है वो वो डिवाइस है जो टेम्परेचर को बहुत ज़्यादा अपने अंदर कांस्टेंट रखती है by reducing the transfer of heat. Heat को जो है वो ट्रांसफ़र नहीं होने देती कंडक्शन, कन्वेक्शन और रेडिएशन के मेथड से। इसको हम देखते हैं कि Thermos Flask में इसकी कंस्ट्रक्शन कैसे होती है। नेक्स्ट में है construction. A thermos flask consist of a double walled glass bottle है which has a vacuum between the two walls. दो वॉल्स के दरमियान वैक्यूम है। जो इनर साइड है वॉल्स की वो शाइनी है। शाइनी हमने प्रीवियस लेक्चर में भी देखा था कि जो शाइनी सरफेस है, सिल्वरी सरफेस है, उसमें जो है वो रेडिएशंस आकर जो है वो उस पर रिफ्लेक्ट होती है और वो टेम्परेचर को एब्जॉर्ब भी कर लेती है। ठीक है ना, absorber, good absorber, good emitter, इस तरह की, तो एब्जॉर्ब कर लेती है। इस तरह अपने आप को जो शाइनी सरफेस है वो हीट अप रखती है। तो वो कहता है कि जो इनर साइड है वॉल्स की वो शाइनी है। The mouth of the bottle is closed. जो माउथ है यानी कि बोतल का माउथ है उसको हम क्लोज कर देते हैं बोट कॉक और प्लास्टिक स्टॉपर के साथ। ठीक है, ये बात है। नेक्स्ट वो कहता है जो ग्लास बोतल है उसको एक फिट किया होता है मेटेलिक और प्लास्टिक कंटेनर के साथ। इसमें अब क्या होता है कि जो Thermos Flask ऐसी डिवाइस है जो हीट को जो है वो इंटर भी नहीं होने देती और लीव भी नहीं होने देती। कि अगर आपने जो है एक बार आपने बंद कर लिया है, ठीक है, आप उसमें आप टी डाल लेते हैं या आप उसमें कॉफ़ी डालते हैं, आप उसमें पानी डालते हैं, ठंडा पानी डालते हैं, गर्म पानी जो है वाटर डालते हैं, हॉट और कोल्ड वाटर जो ऑन your choice, ठीक है, आप उसमें फिल कर लेते हैं। तो कहते हैं कि ये एक ऐसी डिवाइस है जो हीट को अंदर भी नहीं आने देती और बाहर भी नहीं जाने देती फ्लास्क से। The shiny surface reflect the heat waves. अब जो शाइनी सरफेस है, जो Thermos Flask का कंस्ट्रक्शन ऐसी है कि जो उसकी जो उसकी शाइनी वॉल होती है, ठीक है, शाइनी वॉल्स की शाइनी सरफेस जो होती है वो उसमें हीट को जो है हीट वेव्स क्या होती है रिफ्लेक्ट हो जाती हैं। ठीक है, Anything inside the flask will remain hot or cold. तो कोई भी चीज़ जो फ्लास्क के अंदर है वो हॉट भी, अगर वो हॉट है तो वो हॉट रहेगी, ठीक है, और अगर वो ठंडी है तो वो ठंडी ही रहेगी, ठीक है, फॉर अ लॉन्ग टाइम, बहुत ज़्यादा अरसे के लिए, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं, ये देखें, आपको इससे अब ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा कि ये कॉर्क है, ये एक पूरा Thermos Flask है, ठीक है। हमने अंदर चीज़ डाल के जो भी आपने वाटर डालना है, आपने टी डालनी है, कॉफ़ी डालनी है, या आपने कोई और लिक्विड डालना है, कुछ भी है, आपने उसको फिल करके ऊपर से कोक या स्टॉपर से उसको बंद कर देना है। ये इसकी, इसका माउथ है। अब ये उसने कहा है, एक जो है वो उसने कहा है ये आउटर वॉल है, ठीक है, और एक उसने कहा है ये इनर वॉल है, ठीक है, एक और इन दोनों वॉल के दरमियान में जो वाइट सा है इसको हम कहते हैं शाइनी सिल्वरी जो है वो हम इसको कहते हैं कि वॉल है। ये जो इनर वॉल है ये शाइनी सिल्वर है, जो है शाइनी है, ठीक है। और अब इसके अंदर जो है वो क्या हुआ हुआ है, लिक्विड फिल। अब Thermos Flask की डिवाइस, एक डिवाइस ये, ये एक ऐसी डिवाइस है जब जो हीट को ना, अब ये हीट जो है ना बाहर आएगी और ना ही अंदर जाएगी, क्योंकि ये इसका अब, अ, क्लोज है। तो अगर आप, अ, जो है वो गर्म पानी इसमें डालते हैं, ठीक है, वो गर्म रहेगा क्योंकि हीट तो बाहर नहीं जा रही, तो वो भी गर्म ही रहेगी, चाहे टी कॉफ़ी जो भी आपने। और अगर आप उसको ठंडा पानी डालते हैं तो हीट अंदर नहीं आएगी, तो इस तरह वो भी क्या रहेगी, ठंडा ही रहेगी। तो एक बहुत यूज़फुल डिवाइस है जो हम अपनी डेली रूटीन में बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास अमेजिंग फैक्ट है एक के थ-, जो वैक्यूम फ्लास्क है, वैक्यूम फ्लास्क को हम Thermos Flask भी बोलते हैं, जिसको हम कहते हैं ओरिजिनल इन्वेंट किया था किसने, सर जेम्स डिवार ने, अ, लिक्विड को स्टोर करने के लिए, to store liquid oxygen, liquid oxygen को, ठीक है, जिसका बॉइलिंग पॉइंट था minus one eighty three degree Celsius से बिलो था। उस लिक्विड ऑक्सीजन को स्टोर करने के लिए उन्होंने एक जो है वो Thermos Flask इन्वेंट किया था, और वही Thermos Flask बहुत ज़्यादा चीज़ों को स्टोर करने के लिए, कोल्ड है या हॉट है, तो इस तरह उसको यूज़ किया जाता है आजकल, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास टेम्परेचर। टेम्परेचर क्या है, हम बहुत ज़्यादा दफ़ा टेम्परेचर, अ, सुनते हैं वर्ड, लेकिन ये टेम्परेचर का वर्ड है क्या? The degree of hotness के कोई भी, अ, डिग्री ऑफ हॉटनेस और coldness of a body, body की जो हॉटनेस है, ठीक है, या कोल्डनेस है, वो कितना ठंडा है या कितना गर्म है, उसको हम कहते हैं ये क्या है, टेम्परेचर। और ये डिपेंड करता है मॉलिक्यूल्स ऑफ अ सब्सटेंस के जो सब्सटेंस है उसके मॉलिक्यूल हैं उसके इंटरनल एनर्जी पर, यानी कि उसकी इंटरनल एनर्जी पर, ठीक है, कि उसकी एनर्जी क्या है। तो कोई भी टेम्परेचर का मतलब है कि हॉटनेस और कोल्डनेस ऑफ अ बॉडी, किसी भी बॉडी की हॉटनेस और कोल्डनेस की जो, अ, हम कहते हैं ना, उसको हम कहते हैं ये टेम्परेचर है। नेक्स्ट में हम देखते हैं कि जो इंपॉर्टेंट पॉइंट इसमें क्या है, when the body is cold its molecules move slowly. हमें पता है कि जब बॉडी को, अ, कोई बॉडी है उसको कूल किया जाता है, उसको ठंडा किया जाता है, तो उसके मॉलिक्यूल्स जो है वो मूव करते हैं, लेकिन इतना तेज़ी से मूव नहीं करते, उनकी मूवमेंट जो है वो स्लो हो जाती है। लेकिन जब ही जैसे ही आ, उसको हीट देते हैं उसमें एनर्जी आती है, जब वो एनर्जी को गेन कर लेते हैं मॉलिक्यूल्स तो वो मूव करते हैं, फास्टर मूव करते हैं, ठीक है। तो इस तरह ये जो है वो जब मूव करते हैं तो ये आपस में वाइब्रेट करते हैं और एक दूसरे के साथ टकराते हैं, बम्प इनटू ईच अदर। तो ये बात है, आपने ये बात हमेशा याद रखनी है कि अगर कोई भी चीज़ है उसको ठंडा करेंगे तो उसके जो मॉलिक्यूल है वो स्लोली मूव करेंगे, लेकिन जैसे ही आप उसको हीट अप करेंगे तो वो एनर्जी को गेन कर लेगा। जब वो एनर्जी को गेन कर लेगा तो वो जो है वो उसकी जो मूवमेंट है वो फास्ट हो जाएगी। नेक्स्ट है, हम कहते हैं in doing so they push each other apart, that is how the change of state. अच्छा, वो कहते हैं दे पुश ईच अदर, देखिए वो एक दूसरे के साथ टकराते हैं उनके मॉलिक्यूल्स। ये देखें ये मॉलिक्यूल्स हैं, ये वाले मॉलिक्यूल्स हैं, ये एक दूसरे के साथ टकराते हैं, बम्प करते हैं आपस में, ठीक है। तो वो कहते हैं ये ऐसे करते हैं तो एक दूसरे को पुश करते हैं, ठीक है, एक दूसरे को पुश करते हैं, धकेलते हैं। और इस तरह से जो चेंज है ऑफ स्टेट एंड सब्सटेंस जो, जो है वो चेंज भी हो, हो, हो जाती है। जो सब्सटेंस है उसकी जो स्टेट है वो चेंज हो सकती है, यानी कि अगर वो सॉलिड है तो लिक्विड में, लिक्विड है जो गैस में, इस तरह ये आपस में जो है स्टेट्स चेंज हो जाती है by the effect of heating और कूलिंग। आपको अगर फॉर एग्जांपल हम ले सॉलिड, आइस सॉलिड है, लेकिन जब उसके ऊपर इफेक्ट होता है हीटिंग का, उसके मॉलिक्यूल्स आपस में क्या होना शुरू हो जाते हैं, एनर्जी को गेन करते हैं, bump into each other far apart, ठीक है, बाय पुशिंग, ठीक है। तो इस तरह उनके मॉलिक्यूल्स क्या होना शुरू हो जाते हैं, मूव फास्टर, हीट करते हैं जब, ठीक है। तो वो जो सॉलिड था वो किस में चेंज हो गया, वाटर में। तो वो इसी की बात कर रहा है, इस तरह होता है, ठीक है। This also explain the expansion of solid, liquid और गैस, गैस की, सॉलिड की और लिक्विड की कैसे एक्सपेंशन होती है हीटिंग पर। हीटिंग जब उसको करते हैं तो वो कैसे फैल जाता है, कैसे वो एक्सपेंड हो जाता है, एक्सपेंड हो जाता है because उसने मॉलिक्यूल्स को, उन मॉलिक्यूल्स ने हीट किया तो उन मॉलिक्यूल्स ने एनर्जी को गेन किया, जब एनर्जी को गेन किया तो वो इधर को मूव कर रहे हैं, इधर को, इधर को मूव कर रहे हैं, ठीक है। तो उनकी जो, अ, वो एक दूसरे को पुश करते हैं इस तरह, जो अगर उनका वॉल्यूम इतना था तो उनका फिर वॉल्यूम जो है वो इतना ज़्यादा हो जाता है। तो ये बात होती है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास मेजरिंग टेम्परेचर। टेम्परेचर को how we can temperature measure, हम टेम्परेचर को कैसे मेजर कर सकते हैं। We can not rely on the sense of touch to measure the temperature of our body. आप एग्जैक्ट टेम्परेचर कभी भी मेजर नहीं कर सकते किसी भी ऑब्जेक्ट का, आप उसको टच कर सक करके, by touch, by touching we can not check the temperature of object, exactly check नहीं कर सकते हम। If you keep your hand in cold water, अगर आप अपने जो हाथ है कोल्ड वाटर में है, ठीक है, if you keep your hands in cold water, आपने हाथ जो है वो कोल्ड वाटर में रखे हुए हैं और आपने उसको डिप किया है and dip them in warm water, फिर आपने उसको डिप किया है वार्म वाटर में, the water will will feel very hot, आपको लगेगा कि पानी क्या हो गया है, गर्म है, पानी गर्म है। आपने अपने ठंडे हाथ से पानी जो है वो गर्म में, अ, गर्म पानी में उसको रखा तो आपको यही फील होगा कि पानी जो है वो गर्म है, क्योंकि पानी एग्जैक्टली हॉट है, ठीक है। नेक्स्ट में हमारे पास है if you keep your hand in hot water, अगर आपके हाथ गर्म पानी में हैं, आप उसको वार्म वाटर में जो है वो आ, करते हो, ठीक है, आप उसको वार्म वाटर में डिप करते हो, the warm the water will feel cold, आपको पानी जो है वो क्या होना शुरू हो जाएगा, ठंडा महसूस होगा, ठीक है। The water will feel cold, आपको ठंडा जो है उसको महसूस होगा, ठीक है। इन ऑर्डर टू फाइंड, हम इस तरह इस इसके लिए कि कितना उसका जो है वो टेम्परेचर है किसी भी ऑब्जेक्ट का, उसको फाइंड आउट करने के लिए हम एक इंस्ट्रूमेंट यूज़ करते हैं जिसको हम कहते हैं थर्मोमीटर, ठीक है। थर्मोमीटर एक ऐसा डिवाइस, एक ऐसे इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम किसी भी बॉडी का एग्जैक्ट टेम्परेचर को फाइंड आउट कर सकते हैं बाय टचिंग, ठीक है, या किसी और तरीके से हम हाथ लगा के टच करके, ठीक है, हम फाइंड आउट नहीं कर सकते टेम्परेचर को। तो इसके लिए हम एक डिवाइस यूज़ करते हैं जिसको हम कहते हैं थर्मोमीटर। कंस्ट्रक्शन में क्या है, thermometer consist of a thin glass tube है जिसको हम कहते हैं कैपिलरी ट्यूब। उस कैपिलरी ट्यूब का कहते हैं which has a white bulb, एक उसके एक एंड पर एक बल्ब होता है। The capillary tube को एक फिल किया होता है मरकरी के साथ, मरकरी के साथ, अल्कोहल के साथ, किसी इन दोनों में से एक के साथ उसको फिल किया होता है, उसको सील्ड कर देते हैं। There is a glass case, अगर ग्लास है उसमें जो ग्लास केस आउटसाइड, तो ग्ला अगर वो ग्लास का है तो outside the, there is a glass case outside the capillary tube which has a single scale marked on it. उसके बाद कहते हैं कि कैपिलरी ट्यूब के आउटसाइड पे मार्क होते हैं स्केल, सेल्सियस में है, फ़ॉरेनहाइट में, इस तरह ये मार्क किए हुए होते हैं, ठीक है। When the bulb is when the bulb is cold close to the body, जब आप उस बल्ब को क्लोज करते हैं किसी भी बॉडी पर जिसका आपने टेम्परेचर चेक करना है, उस temperature to be check check the liquid in the capillary tube, जो लिक्विड होगा कैपिलरी ट्यूब में, यानी वो मरकरी है या फिर वो अल्कोहल है, वो क्या होना शुरू हो जाएगा, एक्सपेंड होगा। एक्सपेंड होगा क्यों? क्योंकि उसको हीट मिली है ना, तो वो एक्सपेंड हो जाएगा। और इस तरह उस टेम्परेचर पर जिस तरह जिस स्केल पर, स्केल के जिस टेम्परेचर पर वो जो है वो एक्सपेंड होता जाएगा लिक्विड, तो उस तरह उसका टेम्परेचर हम फाइंड आउट कर सकते हैं थर्मोमीटर से। एक थर्मोमीटर जो है वो मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए एक थर्मोमीटर, ये दोनों स्केल हैं, ये वाले सेल्सियस में और फ़ॉरेनहाइट में। ये जो है वो कैपिलरी ट्यूब है, उसके अंदर जो है वो मरकरियाँ जो है वो फिल किया होता है अल्कोहल, ठीक है। तो इस तरह जब भी उसको हीट होती है, जैसे ही जब जो टेम्परेचर पता चलता है तो ये जो स्केल है ये ऊपर होना शुरू हो जाता है। अगर कि कितना टेम्परेचर है उससे हम फिर पता चल जाता है कि टेम्परेचर कितना है, ठीक है। जितना जितना वो एक्सपेंड होता जाएगा उस तरह टेम्परेचर हमें फील होता जाएगा, पता चल जाएगा, ठीक है। हम उसको चेक कर सकते हैं, एग्जैक्ट टेम्परेचर चेक हो जाता है थर्मोमीटर से। I hope बच्चों ये बड़ा इंटरेस्टिंग से टॉपिक्स थे, आपको I hope समझ आई होगी। आप इसको देखें, अपनी बुक से भी देखें, इसको रिलेट करें, ठीक है। और अगर कुछ नहीं समझ आए तो आप मुझसे दोबारा पूछ सकते हैं। ओके स्टूडेंट्स, अल्लाह हाफिज़।
La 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 la.